नमस्कार, मैं रवीश कुमार। क्या भारत के किसानों को इस बात की जानकारी है कि भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार अरविंद सुब्रमण्यन ने वित्त मंत्रालय को सुझाव दिया 16 सितंबर 2016 को कि 2017 के लिए तूर दाल का न्यूनतम समर्थन मूल्य 6000 रुपए प्रति क्विंटल होने चाहिए। 2018 के लिए इसका भाव हो 7000 रुपए प्रति क्विंटल। Madhya Pradesh सरकार ने kisan andolan के बाद फैसला किया कि तुअर दाल की खरीद 5050 रुपए प्रति क्विंटल के भाव से होगी। यही रेट केंद्र सरकार ने भी तय किया हुआ है। अरविंद सुब्रमण्यम ने हफ्तों लगाकर अपनी रिपोर्ट तैयार की। जब भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार किसानों को तुअर दा, दाल के ज्यादा दाम दिलाना चाहते हैं तो फिर सरकार साढ़े नौ सौ रुपया कम भाव क्यों दे रही है? क्या हम जानते हैं कि रिपोर्ट और फैसले में इतना अंतर कैसे आ जाता है? कृषि मंत्री योग से फारिग हो गए हों तो वे देश के किसानों को बता सकते हैं। वादा क्या था? वादा था किसानों को लागत का आधा जोड़कर दाम सुनिश्चित किया जाए। किसान कहते हैं कि लागत का आधा भी नहीं निकल रहा। कहां तो उन्हें 50% का लाभ होना था, कहां उन्हें 50% का नुकसान हो रहा है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं हंसराज अहीर। इन्होंने एक मराठी चैनल से कह दिया कि महाराष्ट्र में जो किसान प्रदर्शन कर रहे हैं वो असली किसान नहीं हैं, ये युवा किसान हैं जो जीन्स पहनते हैं, ये व्यापारियों के बच्चे हैं। मंत्री जी को नहीं पता होगा कि जीन्स महंगी होती है तो बहुत सस्ती भी होती है। वे किसी भी रेलवे स्टेशन के बाहर या फुटपाथ पर बिकने वाली जीन्स का भाव पता कर सकते हैं। और क्या अब प्रदर्शन करने वालों वालों के को किसान लगने के लिए चेहरे पर कपड़े, चेहरे और कपड़े पर मिट्टी मलकर जाना होगा? क्या हम जानते हैं कि भारत का किसान आजकल क्या पहन रहा है? क्या पहनावा बदल जाने से आर्थिक समस्याएं समाप्त हो जाती हैं? Madhya Pradesh के शाजापुर के मोल्टा गांव की यह तस्वीर है आपकी स्क्रीन पर। पाटीदार यहां पंचायत कर रहे हैं। इस तस्वीर में किसी के कपड़े फटे हुए नहीं हैं, लेकिन इस आधार पर दावा नहीं किया जा सकता कि ये किसान ही नहीं है, बल्कि कई किसान जीन्स पहने हैं। ये ब्रेकिंग न्यूज है। एक किसान तो वैसा टी शर्ट पहना है जैसा अपना सलमान खान पहनते हैं सिनेमा में। तो क्या इस आधार पर आप इस किसान को, टी शर्ट वाले किसान को सलमान खान घोषित कर देंगे? जैसे इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किसान ने हजारों क्विंटल प्याज इस गोदाम में रखा हुआ है। सरकार ने आठ रुपए प्रति किलो के भाव से खरीदने का फैसला किया है, मगर किसान कहते हैं कि तारीख तय कर दी है कि 10 से 30 जून के बीच ही खरीदेंगे। इससे इतने कम समय में वे अपना सारा प्याज नहीं बेच पाएंगे। किसानों का यह भी कहना है कि आठ रुपए किलो का सरकारी रेट भी काफी नहीं है, इसकी जगह 10 न्यूनतम और अधिकतम 15 रुपए प्रति किलो का भाव होना चाहिए। आप इस वीडियो में गांव की तस्वीर भी देख सकते हैं। साधन संपन्न गांव लग रहा होगा, पक्के मकान है, लेकिन क्या इस लिहाज से इन्हें कहा जा सकता है कि ये किसान नहीं है, इन्हें कोई तकलीफ नहीं है। मसला है कि किसानों ने जो लागत लगाई है वो वापस नहीं मिल रही है। Madhya Pradesh में कई नीतियां किसानों के हित में बताई जाती हैं, मगर दाम नहीं मिलने के कारण ये नाराज हो गए किसान। जीन्स पहनने के बाद भी किसानों की यह हकीकत है कि भारत के तिरपन प्रतिशत किसान गरीबी रेखा के नीचे बसर करते हैं। वैसे जो पांच किसान मरे हैं Madhya Pradesh में, मुमकिन है वो जीन्स पहने हुए हों, मगर इंडियन एक्सप्रेस ने Madhya Pradesh में मारे गए पांच किसानों पर एक शानदार रिपोर्ट की है। इस रिपोर्ट के अनुसार पांचों के पांचों किसान भूमिहीन हैं, इसलिए इस आंदोलन में भूमिहीन भी हैं। किसानों को दाम नहीं मिल रहे हैं। कहा जाता है कि उत्पादन बढ़ाना चाहिए, किसान उत्पादन बढ़ा देता है तो दाम नहीं मिलता है, जाहिर है उसका गुस्सा बढ़ेगा। सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करती है, मगर किसान कहते हैं कि खरीद के ऐसे नियम बना देती है कि सभी किसान उसका लाभ नहीं उठा पाते हैं। खुद भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार अरविंद सुब्रमण्यन ने दिल्ली में अंग्रेजी में कहा कि तुअर दाल के संदर्भ में बयान दिया उन्होंने कि 60 प्रतिशत किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य का लाभ ही नहीं मिला, जबकि पूरी कोशिश की गई तब भी 40 प्रतिशत ही खरीद पाए। उन्हें इससे भी कम पर बेचना पड़ा 60 प्रतिशत किसानों को। मगर आंदोलन सिर्फ Madhya Pradesh में नहीं है, महाराष्ट्र में भी है। अब तो पंजाब से भी आवाज उठने लगी है। हमारे सहयोगी निखिल पंधी ने रिपोर्ट भेजी है कि पंजाब में बीते एक हफ्ते में सात किसानों ने आत्महत्या की। वहां किसानों ने मुख्यमंत्री का पुतला फूंका। किसान पंजाब में भी दाम मांग रहे हैं। 12 जून को पंजाब में राज्यव्यापी प्रदर्शन होगा। पंजाब में कांग्रेस ने अस्सी हजार करोड़ की कर्ज माफी का वादा किया था, जिसे इस आगामी बजट सत्र में पास करने का, पूरा करने का आश्वासन दिया जा रहा है। ये उस पंजाब की हालत है, समझिए, जो खेती किसानी के मामले में ज्यादा प्रगतिशील है, जहां ढांचे बहुत ज्यादा बेहतर हैं, कई तरह की सुविधाएं हैं। उस पंजाब में एक हफ्ते में, पिछले एक हफ्ते में सात किसानों ने आत्महत्या की है और हमारे कृषि मंत्री योग कर रहे हैं। बीते दो महीने में पंजाब के मालवा में सूत्रों ने बताया कि 24 किसानों ने खुदकुशी की है। Madhya Pradesh का मालवा भी बेचैन है, पंजाब का मालवा भी बेचैन है और ये संकट दोहरा होता जा रहा है। तो आश्वासन नहीं, समाधान के बारे में सोचना होगा। हम बात करेंगे Prime Time में। हमारे साथ Shivkumar sharma जी हैं, राष्ट्रीय किसान मजदूर संघ के अध्यक्ष हैं, Madhya Pradesh से दिल्ली आए हैं। हमें मौका मिला है, हम इसके बारे में बात करेंगे। शिव कुमार जी, एक चीज बताइएगा कि Madhya Pradesh का जो भी आंकड़ा देखता हूँ खेती का, फल सब्जी के उत्पादन का, अनाज के उत्पादन का, या दुग्ध उत्पादन का, या मवेशियों से जुड़े हुए जो उत्पादन चीज़ें हैं, तो आंकड़े बताते हैं कि वहाँ कुछ ना कुछ अच्छा हुआ होगा जिससे उत्पादन में इतनी बढ़ोतरी हुई होगी। तो कुछ नीतियाँ काम कर रही होंगी, कुछ प्रोत्साहन काम कर रही होंगी। फिर भी क्या आप हमारे दर्शकों को बता सकते हैं कि इन आंकड़ों के आधार पर जहां उत्पादन ज़्यादा दिखता है वहां पर इतना प्राइस का संकट क्यों आया? क्या ये इस महीने का संकट है या ये संकट पहले से बनता चला आ रहा था?
देखिए, ग्यारह वर्षों से जब से shivraj singh chouhan सत्ता में है, किसान शोषित हुआ, पीड़ित हुआ, दंडित हुआ, अपमानित भी हुआ, अब परास्त हो गया है।
हम्म हम्म हम्म
परास्त में किसान केवल दो ही काम करता है, या तो आत्महत्या कर लेता है या हम लोग उसको रोकते हैं तो आंदोलन के लिए तैयार होता है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये ग्यारह वर्षों के शोषण का परिणाम है, ये अचानक एक दिन में होने वाला गुस्सा नहीं है।
हम्म ये शोषण क्या है? देखिए, हम लोग जो अखबार पढ़ते हैं, जो उत्पादन के आंकड़े हैं, तो मुझे भी ठीक लगा कि मैंने गेहूं की का उत्पादन इतना ज़्यादा हो गया है यहाँ पर, इसकी गेहूं की लोकप्रियता।
हाँ जी, हाँ जी, जी जी जी, हाँ हाँ,
मैं भी एम पी का वाला गेहूं खाता हूँ <laughs>
अच्छा, जी जी।
है ना, उसका आटा। तो भाई मैं जानना चाहता हूँ कि समस्या क्या है? मतलब शोषित हैं, ठीक है, शोषण हुआ ये हम समझ रहे हैं, लेकिन समस्या क्या है?
देखिए देखिए समस्या ये है कि मंडियों में, Madhya Pradesh की पूरी मंडियों में एक मंडी एक्ट जो आ रहा था जिसका मैंने विरोध किया।
हम्म हम्म हम्म
पहले मंडी एक्ट था कि आम किस, किसान चुनाव में वोट डालेंगे।
हम्म
मैंने विरोध किया कि ये ठीक है, इसको चेंज मत करिए आप। शिवराज सिंह जी ने उसको कहा कि नहीं, इसको हम वार्ड मेंबर, सोलह वार्ड मेंबर होंगे एक मंडी में, और वो चुनाव लड़ेंगे और वार्ड मेंबर फिर मंडी अध्यक्ष चुनेगा।
हम्म
जब कोई इस प्रकार से बनता है तो वहाँ मनी पावर और मसल पावर काम करता है।
हम्म तो किसान, वो वार्ड मेंबर किसान नहीं होते हैं?
वो होता है, पर वो मैनेजमेंट से जीत जाता है।
हाँ, अच्छा, और वो वार्ड मेंबर का चुनाव कैसे होता है?
अब सोलह हो गए तो
वो किसान नहीं चुनता, किसान चुनते हैं एक वार्ड मेंबर, और वार्ड मेंबर मिलके एक अध्यक्ष चुनता है, ठीक है।
वो किसान डालते हैं वार्ड मेंबर, सोलह वार्ड मेंबर मंडी का।
हम्म
अब तीन इनके आ गए, दो उनके, पांच इनके, तो पचास लाख में एक मेंबर बिक गया, तीन करोड़ में दो बिक गए, तो मंडी अध्यक्ष का औसत तीन करोड़ से पांच करोड़ में बन, बनता है।
हम्म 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 ये इतना है तो हमें भी एंकरिंग छोड़कर मंडी अध्यक्ष बनना चाहिए। और कैसे कैसे पैसा आता है ये भी जरा बताइए।
जी हाँ।
<laughs> हाँ
अब अब वो जब बन जाएगा तो पांच साल तक वो जो पांच करोड़ खर्च किया है, मंडी A class, B class, C class, कैसी मंडी है?
हाँ हम्म कैसे कमाते हैं ये भी बता दीजिए। वो क्या जो पांच करोड़ खर्च करके कितना?
हाँ, अब वो कैसे कमाते हैं, वहीं तो आ रहा हूँ।
हाँ,
दो हजार से पच्चीस सौ मूंग बिकेगी तो पचपन सौ का रेट तो किसान को नहीं मिला।
नहीं मिला। हम्म
किसान को समर्थन मूल्य पर ही माल बेचना है, ये एक्ट कहता है।
हम्म
तो ये मंडी सेक्रेटरी और मंडी के अधिकारी, व्यापारी एक रिंग बना लेते हैं और किसान का करते हैं शोषण।
हम्म अब मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ये जो मुख्यमंत्री ने, Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री ने ऐलान किया कुछ कदम कि हम, हमारी सरकार किसानों की सरकार है और वो भी आ, किसान के ही बेटे हैं, आ, तो आ, एक तो मूल्य स्थिरीकरण बोर्ड बना दिया है एक हज़ार करोड़ का, और लागत विपणन एक आयोग बनाया है, आठ रुपये प्रति किलो प्याज खरीदने की बात कही है, तो क्या ये पर्याप्त है? ये आप लोगों की मांग का हिस्सा था।
नहीं नहीं, ये, ये बिल्कुल पर्याप्त नहीं है।
हम्म
प्याज की कास्ट किसान को पड़ती है एक किलो दस रुपए से ऊपर
उगाने में है?
उगाने में।
हम्म।
अब आठ लेंगे तो दो घाटा है उसको।
हम्म।
किसान की डिमांड है कि हमको पंद्रह रुपया किलो मिले, यानी पंद्रह सौ रुपये क्विंटल मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब इन्होंने कहा कि हमने आयोग बना दिया है मूल्य का, तो इनकी हैसियत क्या है?
हम्म। हम्म।
वो तो केंद्र का विषय है उसके।
आप ये कह रहे हैं कि ये आयोग की कोई भूमिका नहीं है, ये भूमिका केंद्र की है।
हाँ, ये है, ये केंद्र का विषय है।
ठीक है, समझ गया।
इसी प्रकार से वो आयोग बना देते हैं और सब घोषणाएं कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये जो इसके बाद उन्होंने कहा कि हम 50 परसेंट किसान को नगद देंगे, क्योंकि गेहूं का किसान को बेचे हुए हो गया है करीब करीब डेढ़ महीना।
हम्म। हम्म।
अब उसको तत्काल धान लगाने के लिए पैसा चाहिए, पानी गिर चुका है, उसके जेब में पैसा नहीं है, क्योंकि वो बेच चुका है, उसका पैसा मिले नहीं अभी तक उसको।
क्यों पैसा नहीं है? जब वो बेचा है तो पैसा क्यों नहीं मिला है? ये हमेशा लेट होता है या इस बार लेट हुआ?
पैसा ये हमेशा लेट होता है,
हमेशा लेट होता है। अच्छा
एक महीना डेढ़ महीने बाद चेक देते हैं वो।
अच्छा,
पैसा सरकार के पास भी नहीं है।
तो ये मंडी में जो गेहूं बेचते हैं, जैसे हम सामान खरीदे तो उसी वक्त पैसा दिए, वो आरटीजीएस से डिजिटल ट्रांसफर नहीं हो जाता है तुरंत पैसा?
जब हाँ। नहीं, उससे नहीं होता है, एक चेक मिलता है।
अच्छा।
और कभी कभी वो आरटीजीएस करते हैं तो उनकी मर्जी आए तब करते हैं, एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद।
हम्म।
तो किसान के पास पैसा है ही नहीं है, उसको अगली फसल होगा।
अच्छा, नकदी की कमी हो गई है, ये हमें समझ में आ रहा है आपके जवाब से।
हाँ, नकदी तो देते नहीं, नकदी तो देने का कोई कारण नहीं है केवल।
जी हाँ, ठीक है। हम्म।
तो उन्होंने ये कहा कि हम 50 परसेंट नगद कर देंगे, 50 परसेंट आरटीजीएस कर देंगे।
हम्म।
हमने ये कहा कि तुम ये क्यों कर दोगे, किसान की इच्छा है, अगर वो कहता है कैश दो तो आप कैश दे दो, अगर वो कहता है कि आरटीजीएस कर दो आरटीजीएस, पर करो तत्काल, इसको लेट क्यों करते हैं आप?
हम्म। ठीक, तुरंत पेमेंट का जैसे उत्तर प्रदेश में वादा हुआ कि पंद्रह दिन के भीतर गन्ना किसानों का पेमेंट होगा, ऐसा कुछ होना चाहिए आप आपके यहाँ।
एक डेढ़ महीने हाँ। तुरंत का। हाँ जी।
ठीक है। क्या नोटबंदी के कारण भी ये परेशानी बढ़ी है किसानों की इस बार, या ये जनरल एक प्रोसेस की बात है ये?
नोट देखिए, नोटबंदी जिस वक्त हुई थी उस वक्त हमारे प्रदेश में पीक आवर्स हुआ करते हैं, अक्टूबर नवंबर का महीना।
हम्म। हम्म।
उस समय गेहूं की बोनी होती, चना होता है, तमाम चीज़ें लगती हैं, लेबर पेमेंट देना पड़ता है इमीडिएट, लेबर बाहर से आती है।
हम्म।
तो वैसी स्थिति में किसानों को बहुत समस्या आई। अब उसके पास सब कुछ है, खाद के लिए पैसे नहीं है, खाद कहाँ से लेगा, बीज नगद मिलता है, बीज कहाँ से लेगा, अच्छा बीज कंपनी देती है, कंपनी उधार देती नहीं है आपको पैसा। तो किसान को काफ़ी इस नोटबंदी से परेशानी हुई, इसमें कोई दो मत नहीं है।
एक जो ग्रामीण विकास मंत्री हैं नरेंद्र तोमर जी, आपके राज्य से आते हैं, उन्होंने कहा कि हमने किसानों को बहुत फ़ायदा दिया है।
हाँ जी,
एक लाख रुपया हम अगर लोन दे, देते हैं तो किसान नब्बे हज़ार ही चुकाना पड़ता, उसको दस हज़ार नहीं चुकाना पड़ता, और जितनी सुविधाएं हमने किसानों को दी हैं वो उसके ऊपर जो कर्ज है उससे कहीं ज़्यादा है, इसलिए हम कर्ज माफ़ी के बारे में नहीं सोचते हैं।
नहीं, वो गलत जानकारी दे रहा है, यह बिल्कुल ठीक नहीं है उनकी जानकारी में, और उनको कुछ अता पता नहीं है अभी Madhya Pradesh किसानों के बारे में।
हम्म।
उनसे आप तो ये पूछे कि भाई Madhya Pradesh में 2000 करोड़ का कर्जा था किसानों पर, अब ये पैंतालीस हज़ार सात सौ निन्यानवे करोड़ क्यों हो गया?
हम्म।
केसीसी का लोन केवल इतना कर्जा किसान पे कैसे हो गया? दस से पंद्रह गुना किसान कर्जदार हुआ है। जब ये मोदी जी सत्ता में आए तो इन्होंने तीन चार काम जो लगातार किए थे। किसान का जब बोनस लिया, लैंड में लेकर आए, अठारह पूंजीपतियों का दो लाख पचास हजार करोड़ का कर्जा माफ किया, हमसे बोनस वापस दिया। अब ये जो पाँच लाख छिहत्तर हजार करोड़, छिहत्तर हजार सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपया दस पूंजीपतियों का माफ करने जा रहे हैं,
वो रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं, मतलब उसको माफ एकदम नहीं होता है, मतलब कोई आयोग वगैरह बना के हम्म हम्म
हाँ, जो भी कर रहे हैं। तो हमारे तो किसानों का, पूरे देश के किसानों का जो कर्जा है वो केवल पाँच लाख बत्तीस हजार करोड़ का है। तो आप फिर वो डिफॉल्टर नहीं होते कभी।
तो इन्होंने कहा तो है कि ऋण सुविधा, ऋण समाधान आयोग बनाएंगे, कृषक ऋण समाधान योजना, जो डिफॉल्टर हैं, जिनका जो नहीं दे सकते उनको शायद माफ करने का।
देखिए आयोग तो बनाएंगे वो, पूरे देश में अभी तक किसानों के लिए पांच आयोग बने हैं, एक भी आयोग की ये बातें नहीं मानते।
हम्म हम्म आपकी पूरी जिंदगी किसानों को समझने में रही है, क्या कोई सरकार दाम तय कर सकती है क्या?
जी।
मैं ये जानना चाहता हूँ। इतनी सारी फसलें हैं, इतने सारे जीन्स हैं, जीन्स मतलब फसल को मंत्री जी शायद वो दूसरे जीन्स की तरफ इशारा कर रहे थे। पचास परसेंट मुनाफा, देखिए अमित शाह जी ने कहा कि कोई सरकार नहीं दे सकती स्वामीनाथन फॉर्मूले के हिसाब से, सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में भी कहा है, और आपके इन पूरे मांग से लगता है कि सरकार दाम को सुनिश्चित करे, नहीं तो किसान इसी तरह से अनिश्चित वातावरण में रहेगा। संभव है क्या?
संभव क्यों नहीं? संभव क्यों नहीं? अगर संभव नहीं हुआ तो किसान तो नहीं पड़ जाएगा।
तो सरकार का खजाना सीमित है, मतलब अगर ये तर्क दिया जाता है।
सर सरकार, हाँ, सरकार केवल किसानों के लिए खजाना स्कीम सीमित है। हमारा दो, हमको आप मत दीजिए लागत मूल्य, तो हमारी लागत कम कर दीजिए भाई। डीजल,
हाँ, वो नीम कोटेड यूरिया का जिक्र करते हैं कि उससे लागत कम होने वाली है।
हाँ नहीं, उससे कोई नहीं होने वाले।
सॉइल हेल्थ कार्ड से क्या फायदा हुआ बता सकते हैं आप?
सॉइल हेल्थ कार्ड कहीं नहीं है, ये बीस साल से चिल्ला, हमारे यहाँ चिल्ला रहे हैं पंद्रह साल से, उससे कोई मतलब नहीं है इनके पास।
इस अप्रैल तक कोई सात करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड देने की बात कही गई है, दे दिया गया है।
इनके, हाँ, इनके टेक्नीशियंस जो हैं वो जानते नहीं हैं मिट्टी का परीक्षण।
हम्म हम्म
मैंने अपनी ज़मीन इक्यासी एकड़ का टेस्ट करवाया, पहले भारत सरकार की लेबोरेटरी में पैसे देके, जो एक ही मात्र है Madhya Pradesh में है।
हम्म हम्म
उसके बाद उसी का मैंने करवाया स्टेट में, तो दोनों के आंकड़ों में सौ परसेंट का अंतर है।
तो ये जो करवा रहे हैं ये सब बोगस है, ये केवल आंकड़ेबाजी कर रहे हैं वो भाषण देने के लिए।
सॉइल हेल्थ कार्ड का कहीं कोई फायदा नहीं है। ऐसे आप जनरल बात बोल रहे हैं या मैंने देखा नहीं है? मैं चाहता हूं कि मैं सॉइल हेल्थ कार्ड की रिपोर्टिंग करूं, लेकिन मैंने किया नहीं है अभी तक।
भाई वो इनके, हाँ इस इनके पास अच्छे नहीं है टेक्नीशियंस। मैंने कंप्लेंट की फिर से, तो मैंने कहा ये अंतर क्यों आ रहा है?
हम्म हम्म
तो बोले साहब वो सेंट्रल गवर्नमेंट की लेबोरेटरी के पास अच्छे अच्छे इक्विपमेंट्स हैं, अच्छे टेक्नीशियंस हैं, हमारे पास स्टेट में नहीं है।
हम्म हाँ, तो अब ये बात समझ में आई कि ये जो सात करोड़ कार्ड दिए गए हैं तो इनकी जांच करने के लिए टेक्नीशियंस कहाँ गए, क्या मशीनों का आयात हुआ है, क्या प्रयोगशालाएं बनी हैं, इसकी जानकारी अभी नहीं मिलती है।
हाँ हाँ,
मतलब ये होता है कि जिला स्तर पर कुछ बनाएंगे, पर इतनी बड़ी संख्या में करोड़ों पर परीक्षण करने के लिए मशीनें आई हैं या नहीं आई हैं, ये इसकी जानकारी उन दो पन्नों के विज्ञापन में नहीं दिखी जो कृषि मंत्रालय ने छापी थी। अब मुझे बताइए कि नीम कोटेड यूरिया का भी जिक्र है, मैं पढ़ रहा था अभी जिस दिन गोली चली उसके अगले दिन जो कृषि मंत्रालय ने दो पन्ने का विज्ञापन दिया सब अखबारों में, तो उसमें है कि लागत कम करने की प्रक्रिया में ये नीम कोटेड यूरिया का भी रोल है।
नहीं नहीं नहीं, नीम कोटेड यूरिया भी उतनी कीमत का है जितनी ये है, और यूरिया केवल नाइट्रोजन देता है हमको, अकेले नाइट्रोजन थोड़ी काम चलता है हमको।
अच्छा। हम्म हम्म
हमको फास्फोरस भी चाहिए, ग्रोमोर भी चाहिए, डीएपी भी चाहिए, बहुत सी चीज़ें। सोलह विटामिन हैं आप तो खेती के लिए सोलह विटामिन की आवश्यकता होती है।
हम्म हम्म
यूरिया उसमें से एक पार्ट है नाइट्रोजन का, तो उसमें से आप नीम का कोट कर लगा देंगे तो उससे कौन सा हमको फायदा हो जाएगा?
हम्म हमारे दर्शक फिर भी जानना चाहते हैं कि समाधान क्या है इसका, क्या समाधान निकाला जाए। देखिए अभी आंदोलन हो रहा है, एक समाधान तो सरकारों के पास है, वो आश्वासन कि उनको कह दिया जाएगा आप अन्नदाता हैं, इसी में खुश हो जाएंगे, नहीं तो फिर वो धार्मिक मुद्दे तो है ही उनको और उसमें उलझाने के लिए। लेकिन तब तक वो आश्वासन के अलावा आपके पास क्या समाधान है? जो अर्थशास्त्री कहते हैं कि भाई इनको बाजार में खोलो, किसानों को उन्मुक्त तरीके से बाजार में छोड़ दो जहां वो अपना दाम बेचें और किसी तरह का प्रतिबंध न लगाओ। हमारे शो में एक अर्थशास्त्री ने कहा।
देखिए, इसका केवल एक ही समाधान है कि सरकार संसाधन जहां से लाए, ये सरकार का सोचने का विषय है, हमारा नहीं है।
हम्म हाँ ठीक है।
हमारा विषय तो केवल ये है कि या तो आप किसी की लागत कम करें या फिर आप किसी को लागत मूल्य दें, तब तक इसका कोई हल निकालने का कोई और दूसरा उपाय है
हम्म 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 तो लागत तो तभी कम होगा होगी जब सब्सिडी आप ज़्यादा देंगे।
नहीं। अब जैसे कि डीजल है, डीजल में तो ये लूट रहे हैं पूरे देश को।
हम्म
गुजरात में डीजल सब्सिडी दे रहे हैं, तो एक स्टेट में आप दे रहे हो।
बाकी काफ़ी राज्यों में बिजली फ्री है।
हम्म।
आंध्र प्रदेश में केवल तीस पैसे, तीस रुपया पर मंथ लगता है।
हम्म।
कुछ राज्यों में और कुछ चार्जेस हैं, तो बिजली आप फ्री कर दो।
हम्म। पर इसका दूसरा साइड ये है कक्का जी की अगर बिजली आप फ्री करेंगे तो राज्य वितरण जो बोर्ड हैं उनकी हालत खराब हो जाएगी। अभी ये उदय योजना लेकर आए थे, उसमें भी मैं बिजनेस स्टैंडर्ड में पढ़ रहा था कि इसकी वजह से, ऐसी नीतियों की वजह से बिजली बोर्ड की हालत खराब है और वो बहुत कर्जे में है।
उसका, हाँ, उसका सरकार चिंता करना पड़ेगी सरकार को। हम अब अब सत्रह सत्रह राज्यों को तो बिजली फ्री दे ही रहे हैं, हमको चाहिए, ये पॉलिसी मैटर है।
हम्म आपको फ्री चाहिए बिजली। हम्म
पर जब लागत कम करेंगे हम, अब जैसे कि ट्रैक्टर है, मैंने ट्रैक्टर लिया था उन्नीस सौ इकहत्तर में, तब था वो बाईस हज़ार का, अब वो साढ़े आठ लाख का है।
हम्म हम्म।
इस
नहीं, इस हिसाब से तो हर चीज़ की कीमत तो बढ़ी है।
बहुत ज़्यादा बड़ी है। उस अनुपात में खेती 200 परसेंट पीछे है। पाँच पैसे डीजल था और पैंसठ रुपया है।
तो किसान को कैसे बताया? देखिए अभी तो गुस्सा तभी दिखता है जो लगता है कि अभी उसको तुरंत दाम दे दिया जाए सबको, तो अपने अपने वापस घर चले जाएंगे, ठीक है। लेकिन फिर वो अगले साल ये समस्या आएगी कि आप सरकार कहेगी आप दाल उगाइए, सबको पचास परसेंट दाल का तूर का जो रेट है, तो प्राइस कैसे नहीं क्रैश करेगा अगर आप बाजार के सामान्य सिद्धांतों के अनुसार भी सोचें तो।
देखिए, इसमें आपको ये है कि एक तो आयात और निर्यात नीति जो है, जो हम लोग फील करते हैं, पुराने किसान नेता हैं, कि ये ये हम हम तो पैंट शर्ट नहीं पहने, कुर्ता पजामा पहने।
हम्म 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 जो कि जीन्स भी नहीं पहनते हैं। नहीं, उन्होंने कहा था ना कि जी आपने कहा पुराने किसान नेता, तो मैंने कहा जो कि जीन्स भी नहीं पहनते।
हाँ, तो ये जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसी है, ये प्रधानमंत्री जी से ज़्यादा ताकतवर लगती है हमको।
हम्म हम्म
इससे बड़ा ताकतवर तो कोई लगता नहीं। अठा हाँ, अठारह बार कपास के निर्यात पे आप रोक लगाते हैं आते ही साथ, कि कपास के निर्यात में आप लंबा रोक नहीं लगा सकते।
सारा खेल यहाँ है आपके हिसाब से। हम्म हम्म
उससे कपास के दाम गिर के तीस परसेंट हो गए। कपास पैदा करने वाला किसान की कमर टूट गई। ये खेल क्या है?
किसान इन सब चीज़ों को नहीं समझता है। जैसे किसान को ये नहीं मालूम कि मुख्य आर्थिक सलाहकार ने कहा कि तुअर दाल का रेट जो है वो छः हज़ार प्रति क्विंटल मिलना चाहिए और पाँच हज़ार पचास रुपये भी ऐसे ऐलान हो रहा है जैसे उस पर एहसान हो रहा है। ये सब जानकारियाँ किसानों तक नहीं पहुँचती हैं।
देखिए, किसान की सबसे बड़ी पीड़ा तो ये है कि अब नए बच्चे जो आ रहे हैं वो थोड़े से शिक्षित हैं, ज़्यादा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
हमारी जो साथ के लोग हैं, तो एक ये बात तो है कि उसको अवेयर नहीं होता वो।
हम्म हम्म
वो तो ये जानता है कि मेरा एक गेहूं इस रेट में बिकना चाहिए, मुझे ये पड़ा हुआ है और पैसा तुरंत मिलना चाहिए।
और पैसा तुरंत मिलना चाहिए। ठीक बात है।
जी।